हालो एब्रीबन कैसे हैं आप सभी आशा करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे अच्छी से अपने सेहत का ध्यान रख रहे होंगे अच्छे पढ़ रहे होंगे तो आपी चीज़ा समझ में आ रही होंगी तो आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर आई हूँ कर सकते हो तुरू रिपीटिट सब्ट्रेक्शन की लगातार आप सब्ट्रेक्ट करके किसी नंबर को आपके से स्क्वेर रूट निकाल सकते हो यह कैसा में थेड़ है इसको बताने से पहले मैं आपको बता देती हूँ कि स्क्वेर रूट क्या होते हैं स्क्वेर रूट जै वो root form निकालनी होती है कि ये किसका square है ठीक है तो अब एक चीज और बता देती हूं कि square निकालने के लिए यहाँ पर इस तरीके से denote करके आएगा और square root निकालना होगा तो ऐसे denote करके आएगा तो खुद बच्चे confused हो जाते हैं इसलिए ये चीज़ बता दी मैंने तो आप confused मत हो ना clear रखना सबी चीज़ों को अभी यहाँ पर ये question मैं करने वाली हूं repeated subtraction method के through जिसमें odd numbers का use होना है तो इसलिए मैं पहले odd numbers को भी बता रही हूं कि odd numbers क्या होते हैं क्योंकि बहुत सारे बच्चे इसमें भी confused हो जाते हैं कि odd numbers क्या होते हैं या prime number क्या होते हैं composite number क्योंकि बहुत सारे numbers आ जाते हैं तो confusion create हो जाती है तो इसलिए इसको बता रही हूं इसमें क्या होता है 1,3,5,7 इस तरीके की series चल्ड़ी होती है अब ये series बहुत से बच्चे learn कर लेते हैं लेकिन जिनको नहीं learn होता व पिर आप ऐसे भी कर सकते हो कि आपने सबसे पहले 1 लिखा 1 के बाद 1 skip किया फिर 3 लिखा फिर 1 skip किया फिर 5 लिखा 1 skip किया फिर 7 लिखा तो ऐसे करके 1 1 skip करके भी आप वो series निकाल सकते हो ठीक है तो अभी मैं इस question को करती हूँ इस method से 64 मैंने लिए सबसे पहले हम वही number ले रिजल्ट हमारा निकला है उसमें से next odd को minus करेंगे यानि कि 63 में से minus होगा क्या 3 रिजल्ट में क्या मिलेगा 60 अब ये जो result आया फिर इसको यहां लिखेंगे next odd को minus करेंगे यानि कि 5 इसमें से 5 को minus करोगे तो आपके पास क्या जाएगा 55 फिर 55 इदर लिखेंगे 55 में से next odd को माइनस करेंगे 7 इसमें इसको माइनस करेंगे तो 48 आएगा 48 में से next all को माइनस करोगे तो 9 अब 48 माइनस 9 आप करोगे तो कितना answer मिलेगा 39 39 में से next अब minus करेंगे 11 तो 39 minus 11 कितना होगा 8 और 2 28 then 28 minus किया करेंगे 13 8 minus 3 5 और 2 minus 1 1 15 आ गया बात बोली थी आपको last में जब तक zero ना आ जाया तक आपको करना है यह चीज अब आप सोचोगे कि ऐसे हम क्या कितने बड़ी-बड़ी calculation करते जाएंगे बार-बार subject करते जाएंगे देखो यह method short जो numbers है उनके लिए useful है bigger number में भी useful है अगर बच्चों को division method और other methods को apply करने में थोड़ी difficulty आती है उस case के लिए लेकिन अगर उनकी calculation अच्छी है तो यह method में कोई गड़बढ होने के chances नहीं है लेकिन अगर उनकी थोड़ी सी गड़बढ हो जाती है जैसे आप मुने मार लो यहाँ पर 9 की जगा आपने 11 ले लिया direct या फिर 10 ले लिया यहाँ पर तो फिर वो गड़बढ हो सकती है फिर वो double time लग जाता है तो इसलिए ध्यान रखना last में अब 0 आगया अब क्या करेंगे इन जितने भी हमने calculation किये उन सबको count करेंगे कितनी बार हमने calculate किया है तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8 तो जितने times हमने calculate किया 8 answer है तो 8 जो होगा वो क्या निकल के आएगा इसका 64 का square root निकल के आएगा simple तो ये था आपका repeated subtraction का method square root find out करने के लिए I hope ये समझ में आया होगा अब आपको दो homework question मैं दे रही हूं जिनके answer आपको मुझे comment box में बताने है आपको मैं दे रही हूं root आपको निकालना है 144 and 225 का तो ये आपको find out करके बताने है और अपने ही जैसे और बच्चों के साथ share कर देना ताकि उनको भी ये method अच्छे से समाझ आ पाए और वो लोग इसका use कर पाए उनको अच्छे से इस method का use समझ में आ जाए और उनके लिए helpful हो so thank for watching, thank you